जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अभी कुछ दिनों पहले barkha dutt और नरोत्तम मिश्रा का जो वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था, जिसमें उन्होंने barkha dutt का मुंह इस कदर बंद किया था, मतलब कि उसको देखकर लोग उनके कायल हो गए थे कि यार क्या कोई ऐसे भी जवाब दे सकता है, वो भी लाइव। तो ऐसे में अब नरोत्तम मिश्रा की चर्चाएं एक बार काफ़ी ज़्यादा होने लगी हैं और ऐसे में जिस प्रकार से न नरेंद्र मोदी जी के डेप्यूटी के रूप में Yogi Adityanath को देखा जाता है, ठीक उसी तरीके से अब शिवराज सिंह चौहान के डेप्यूटी के रूप में नरोत्तम मिश्रा को देखा जा रहा है, क्योंकि नरोत्तम मिश्रा की लोकप्रियता इस समय युवाओं के बीच में भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। और ऐसा करने के लिए कुछ ऐसा नहीं कि वो गलत काम कर रहे हैं, बल्कि जो काम किया जाना चाहिए, जिसके साथ किया जाना चाहिए, वो चीज़ वो उसके साथ कर रहे हैं और उसी के नतीजे हैं जो आज की डेट में हमारे सामने आ रहे हैं। और फिर भाई काम अगर ऐसा होता है जिसकी तारीफ़ होनी चाहिए तो उसकी तारीफ़ होती भी है। बस बात यही है कि सोशल मीडिया का भी नरोत्तम मिश्रा जी को काफ़ी साथ मिल रहा है और वो इस समय युवाओं के बीच में काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय हो रहे हैं। Madhya Pradesh के खरगोन में रामनवमी पर जो हिंसा हुई थी और उसके बाद जिस तरह से राज्य सरकार ने एक्शन लिया उसे पूरे देश ने देखा। प्रशासन बुलडोजर को लेकर आया और उन मुसलमानों की ईंट से ईंट बजा दी जिन्होंने जुलूस पर पत्थरबाजी करी थी। प्रशासन द्वारा लिए गए एक्शन का सेहरा मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के सिर पर बांधा जा रहा है, लेकिन जब ऐसी हो तो हमें उस नाम को भी किसी भी सूरत में खारिज नहीं करना चाहिए जिसका रुख अराजक तत्वों पर स्पष्ट है, जो उपद्रवियों का जीरो टॉलरेंस की नीति अख्तियार कर चुके हैं। खरगोन हिंसा के बाद जिसके जैसे बयान है साफ है, उसने लॉ एंड ऑर्डर के लिहाज से यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath को अपना आराध्य मान लिया है और दंगाइयों के खिलाफ अपने आराध्य के ही नक्शे कदम पर हैं। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Madhya Pradesh के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा की। खरगोन हिंसा के बाद जो रवैया बतौर गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा का है, साफ है कि जैसे उन्होंने कसम ही खा ली है कि जो भी हो अपने कुकर्मों से सूबे के अमन और शांति को जो भी प्रभावित करेगा उसे छोड़ा नहीं जाएगा। खरगोन हिंसा और उस हिंसा के बाद जो एक्शन प्रशासन ने लिया उसे नरोत्तम मिश्रा ने सही ठहराया और अपनी बात पर कायम भी है। अब जब नरोत्तम मिश्रा ने दंगाइयों के खिलाफ लिए गए एक्शन पर सवाल हुआ तो उन्होंने सरकारी निर्णय को जायज़ बताते हुए कहा कि पुलिस अपना काम कर रही है। वहीं जिस तरह सरकार ने बुलडोजर चलाकर उपद्रवियों के आशियानों को जमींदोज किया, उस पर जब बतौर गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने सवाल हुआ तो उन्होंने एक्शन को वक्त की जरूरत बताया। बकौल मिश्रा, जो कोई भी नियमों के विरुद्ध जाकर काम करेगा उस पर इसी तरह से बुलडोजर चलाया जाएगा। ध्यान रहे कि रामनवमी के दिन खरगोन और बड़वानी में जुलूस पर पथराव हुआ था। इसके बाद न केवल प्रशासन हरकत में आ गया था, बल्कि एक ऐसा एक्शन लिया गया था जिसने सियासत तेज कर दी और मामले को हिंदू मुस्लिम का रंग दे दिया है। बताते चलें कि गृह मंत्रालय के निर्देश के बाद खरगोन में अब तक सतहत्तर के आसपास लोगों की गिरफ्तारी हुई है और स्थानीय पुलिस और भी जांच में जुटी हुई है। अपने मंसूबों को लेकर मिश्रा कितने क्लियर हैं, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि उन्होंने बहुत साफ लहजे में यह भी कहा था कि इस घर से पत्थर आए हैं उन्हें पत्थरों का ढेर बना दिया जाएगा। Madhya Pradesh सरकार का मानना है कि प्रदेश में शांति व्यवस्था बिगाड़ने का किसी को कोई अधिकार नहीं है और ना ही हम किसी को ये चीज़ बिगाड़ने देंगे।
जैसा लहजा है, जैसी बातें नरोत्तम मिश्रा की हैं, साफ तौर पर उनकी पॉलिसी जैसे को तैसा करने वाली है। जिक्र नरोत्तम मिश्रा की दंगाइयों के प्रति जीरो टॉलरेंस नीति का हुआ है तो हमें उनकी उस बात को बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए जो अभी बीते दिनों उन्होंने खरगोन हिंसा के बाद मीडिया से कही थी। मामले पर बोलते हुए उन्होंने कहा था कि दंगाइयों के साथ ऐसा ही व्यवहार होना चाहिए, ऐसे लोग मतलब कि दंगाई समाज विरोधी हैं और ये लोग भले लोगों का जीना मुश्किल कर देते हैं। जिक्र रामनवमी पर हुई हिंसा का हुआ तो हमें उस वीडियो का भी अवलोकन कर लेना चाहिए जो कि यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का था। ज्ञात हो कि अभी बीते दिनों में ही यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का एक वीडियो वायरल हुआ था। वीडियो में योगी ने बहुत साफ लहजे में कहा था कि यहाँ मतलब कि उत्तर प्रदेश में दंगा फसाद के लिए कोई जगह नहीं है। अपने भाषण में Yogi Adityanath ने रामनवमी और राम रमजान का जिक्र करते हुए कहा था कि देश में अलग अलग राज्यों में जहां पर रामनवमी पर हिंसा हुई है, वहीं यूपी में कोई तू तू मैं मैं नहीं हुई। Yogi Adityanath ने कहा था कि यूपी में दंगे फसाद के लिए, अराजकता के लिए, गुंडागर्दी के लिए कोई जगह नहीं है। गौरतलब है कि यूपी में गृह मंत्रालय मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के ही पास है, लेकिन Madhya Pradesh में यह महकमा नरोत्तम मिश्रा देख रहे हैं। हिंदू मुस्लिम तनाव वाले मामलों में Yogi Adityanath की राय से सभी वाकिफ हैं और अब नरोत्तम मिश्रा के ताज़ा बयानों को देखें तो उनके आराध्य भी Yogi Adityanath ही नजर आते हैं। चर्चा लॉ एंड ऑर्डर पर हो रही है, यूपी के संदर्भ में हो रही है और यूपी के मुखिया Yogi Adityanath के कॉन्टेस्ट में हो रही है, तो जिक्र पुलिस एनकाउंटर का भी होगा। जब 2017 में Yogi Adityanath यूपी की सत्ता पर काबिज हुए थे, सूबे में एनकाउंटर के मामलों में तेजी दिखी थी। विपक्ष लगातार सूबे के मुखिया को घेर रहा था और मामला मानवाधिकार आयोग तक के पास चला गया था। यूपी में बढ़ते पुलिस एनकाउंटर पर Yogi Adityanath का बयान शायद आपने भी सुना हो। यूपी में पुलिस एनकाउंटर पर बोलते हुए Yogi Adityanath ने कहा था कि अपराधी या तो यूपी छोड़ेंगे या फिर वे एनकाउंटर में मारे जाएंगे। यानी तब भी योगी ने आदित्यनाथ ने लॉ एंड ऑर्डर पर अपनी मंशा जाहिर कर दी थी। अब खरगोन के दंगे के बाद कथित दंगाइयों के घर तोड़ने जाने पर नरोत्तम मिश्रा का बयान सुनिए। बताते चलें कि अभी बीते दिनों ही पत्रकार barkha dutt ने खरगोन हिंसा और एक्शन पर Madhya Pradesh के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा से कुछ सवाल पूछे थे। जिस समय बरखा सवाल पूछ रही थी, नरोत्तम मिश्रा मजे से भोजन कर रहे थे और उनका अंदाज बहुत ही अनौपचारिक था, लेकिन वहां भी वो बड़े क्लियर थे और बातों बातों में उन्होंने ये तक कह दिया था कि अब एमपी में भी कोई तू तू मैं मैं नहीं चलेगी। और इस बात से साफ तौर पर barkha dutt को बुरा लगा था, ये उनके चेहरे पर दिख रहा था। नरोत्तम मिश्रा और Yogi Adityanath के बयानों में नजर आने वाली सामान्यता यूं ही नहीं है। साफ है कि नरोत्तम मिश्रा Yogi Adityanath के नक्शे कदम पर चल रहे हैं और आने वाले वक्त में अपराधियों के सामने वैसा ही टेरर कायम करेंगे जैसा कि वर्तमान में यूपी में Yogi Adityanath ने कर रखा है। बाकी जैसी कार्यप्रणाली है, हमें इस बात का पूरा यकीन है कि नरोत्तम मिश्रा को ऐसा कुछ करने में कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं होगी। जनाधार और सत्ता दोनों ही उनके पास है और नरोत्तम मिश्रा की लोकप्रियता जिस तरह से बढ़ रही है, भाजपा के कई नेताओं को उनसे बुरा भी लग सकता है। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।